आज के इस वीडियो में हम जानकारी देंगे आपको शेखावाटी के इतिहास प्रसिद्ध राजा रायसल जी दरबारी की। राजा रायसल जी शेखावाटी में खंडेला रियासत के राजा थे और उनके वंशजों ने शेखावाटी के अंदर काफ़ी सारी रियासतें यानी जो ठिकाने हैं वो कायम किए। तो जानिए राजा रायसल जी दरबारी का इतिहास। इतिहास में राजा रायसल दरबारी के नाम से प्रसिद्ध खंडेला के राजा रायसल जी का जन्म महाराव शेखा जी की वंश परंपरा में अमरसर के शासक राव सूजा जी की रानी रतन कंवर राठौड़ के गर्भ से फाल्गुन बद्दी अष्टमी को विक्रम संवत पंद्रह सौ पिचानवे को हुआ था। राव सूजा जी के निधन के बाद रायसल जी को अपने भाइयों की तरह सात गांवों की जागीर मिली थी। रायसल जी अपनी जागीर के गांव लामिया में विक्रम संवत 1611 में आकर रहने लगे और यहीं एक छोटे से गढ़ की नींव डालकर अपने रहने के लिए एक गढ़ बनवाया। लेकिन कुछ ही दिनों बाद अमृतसर के दरबार में एक ऐसा वाकया हुआ कि उसने रायसल जी की दिशा और दशा दोनों बदल दी और उनका कासली, रेवासा और खंडेला के ऊपर शासन स्थापित हो गया और उन्हें राजा की पदवी भी मिली। हुआ यूं कि एक दिन अमृतसर के शासक और उनके बड़े भाई राव लूणकरण जी का अपने दीवान देवीदास से किसी बात पर विवाद हो गया और नाराज होकर दीवान देवीदास जी रायसल जी के पास लाम्या आ गए। इस संबंध में एक जनश्रुति है कि एक दिन लूणकरण जी ने अपने दरबार में दरबारियों से प्रश्न किया कि वीर बड़ा या जागीर। इस प्रश्न का दीवान देवीदास जी ने उत्तर दिया कि हुजूर, जागीर का क्या बड़ा, बड़ा तो वीर ही होता है जो अपने पुरुषार्थ के बल पर कितनी ही बड़ी जागीर बना लेता है और पुरुषार्थ ना हो तो पिता से मिली जागीर भी खो देता है। अमरसर नरेश लूणकरण जी को यह बात जची नहीं और उन्होंने अपने दीवान देवीदास जी को कहा कि मेरा छोटा भाई रायसल बड़ा वीर है, पर उसके पास छोटी सी जागीर है। तुम्हें अपनी बात पर इतना ही भरोसा है तो लामिया गांव जाओ और अपनी बात को चरितार्थ करके दिखाओ। दीवान देवीदास जी बहुत बुद्धिमान, दूरदर्शी और चतुर व्यक्ति थे। वे रायसल जी के पास लामिया गांव आ गए और उन्होंने रायसल जी को कुछ शक्ति जुटाकर अकबर की सेवा में जाने की सलाह दी। कहा जाता है कि रायसल जी के पिता सूजा जी ने कुछ धन जमीन में गाड़ा था, जिसकी जानकारी दीवान देवीदास जी को थी। देवीदास जी ने वह धन निकाला और रायसल जी को दे दिया कि इस धन से एक सैनिक टुकड़ी तैयार करो और बादशाह अकबर के पास चलकर वीरता प्रदर्शित करो, आपको जागीर ही जागीरें मिलेगी। इस संबंध में रायसल जस सरोज नामक किताब में एक दोहा मिलता है। दोहा इस तरह है: देवीदास के पास द्रव, सूजा तनो समस्त, लाम्या कढ़ी ले गयो, हुयो रायसल हस्त। कुछ इतिहासकारों ने लिखा है कि इसी धन से रायसल जी ने 200 अश्वारोही सैनिकों का एक दस्ता बनाया और दीवान देवीदास जी की सलाह से नया राज्य खड़ा करने की योजना बनाने लगे।
जबकि सीकर के इतिहास में पंडित झाबरमल जी शर्मा ने लिखा है कि रायसल जी ने रेवासा के शासक चंदेल रासो जी से 20 घोड़े उधार लेकर आगरा जाने की योजना बनाई। जैसे भी हो, रायसल जी ने दीवान देवीदास जी की सलाह से शक्ति संचय किया और दीवान जी को साथ लेकर अकबर के पास आगरा आ गए और शीघ्र ही कई महत्वपूर्ण युद्धों में वीरता दिखाने के चलते अकबर के दरबार में दरबारी का खिताब पा लिया। अकबर ने उन्हें रेवासा और कासली के परगने भी दिए। फाल्गुन विक्रम संवत 1624 में उन्होंने खंडेला पर आक्रमण कर उसे भी जीत लिया। अकबर के दरबार में रायसल जी को राजा का खिताब दिया गया और वे राजा रायसल दरबारी के नाम से प्रसिद्ध हुए। अब बात करते हैं उन युद्धों की जिसके अंदर रायसल जी ने वीरता दिखाई और महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो उनका जो पहला युद्ध था वो था विक्रम संवत 1614 में अकबर के अफगानों के साथ हुए संघर्ष में रायसल जी एक सैनिक के तौर पर शामिल हुए। उन्होंने उस युद्ध में अद्भुत शौर्य दिखाते हुए शत्रु पक्ष के सेनापति को मार गिराया था। इस तरह उनकी वीरता के चलते अकबर की सेना लाहौर में विजय अभियान में सफल हुई। इसी वीरता के लिए कुछ समय बाद रायसल जी को रेवासा और कासली के परगने दिए गए। दूसरा उनका जो युद्ध था वो था विक्रम संवत 1622 में खैराबाद युद्ध में, जिसमें राजा रायसल चंदावल के मुख्य पंक्तियों में से थे। यानी युद्ध की जो पंक्ति होती है चंदावल, उसमें वे मुख्य पंक्तियों में थे। ये युद्ध दो उज्बेक बंधुओं अली कुली खां और बहादुर खां के खिलाफ लड़ा गया था, जो बहुत भयंकर युद्ध था और इस युद्ध में भी बादशाह अकबर की विजय हुई थी। तीसरा युद्ध उन्होंने खंडेला में किया था, जो विक्रम संवत 1624 के अंदर उन्होंने खंडेला पर आक्रमण किया और खंडेला के जो निर्माण शासक थे उनको हरा करके उन्होंने खंडेला जीता और अपनी राजधानी बनाया। खंडेला जीतने के बाद रायसल जी ने निर्माणों के अधिकार क्षेत्र के जो अन्य ठिकाने थे उन पर भी हमले किए और अंत में एक बड़ी लड़ाई के बाद निर्माणों से उन्होंने उदयपुर भी जीत लिया। विक्रम संवत सोलह में गुजरात के मिर्जा बंधुओं ने अकबर से विद्रोह कर दिया, जिसे दबाने के लिए अकबर ने फतेहपुर सीकरी से एक बड़ी सेना के साथ प्रस्थान किया और उस युद्ध में अपने साथ रहने के लिए अकबर ने विशेष रूप से रायसल जी, ख्वाजा अब्दुल्ला, आसफ खां को चुना। पाटन पर कब्जा करने के बाद अकबर व मिर्जा इब्राहिम की सेना के बीच 2 दिसंबर 1572 को सरनाल नामक एक स्थान पर युद्ध हुआ। इस युद्ध में भी रायसल जी अकबर के साथ साई की तरह रहे। विक्रम संवत 1642 में बलोचों ने अकबर के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था, जिसे दबाने के लिए अकबर ने रायसल दरबारी व शाह कुली खां मरहम को भेजा, जिन्होंने विद्रोह को दबाया। इसके अलावा भी राजा रायसल दरबारी ने बावन युद्धों में विजय प्राप्त कर अपनी वीरता का डंका बजाया था। एक बार राजा रायसल ने अकबर की भी जान बचाई थी। हुआ ये कि विक्रम संवत 1640 में एक सती होने के मामले में जोधपुर के राजा उदय सिंह जी और बादशाह अकबर के मध्य विवाद हो गया और इसी विवाद में जोधपुर के राजा उदय सिंह जी क्रोध में इतने उत्तेजित हो गए कि उन्होंने आवेश में तलवार खींच ली और अकबर पर आक्रमण कर दिया। उस समय राजा रायसल दरबारी और जगन्नाथ कछवाहा ने राजा उदय सिंह जी को बीच बचाव कर पकड़ लिया और अकबर की जान बचाई। बाद में अकबर ने इस घटना के बावजूद राजा उदय सिंह जी पर कोई कार्रवाई नहीं की और उनको माफ कर दिया। इस घटना के अलावा भी अनेक युद्धों में राजा रायसल ने अकबर की कई बार जान बचाई। अकबर हर युद्ध में उन्हें साये की तरह अपने साथ रखता था। कई युद्धों में रायसल जी ने अकबर की जान बचाई, जिससे अकबर उन्हें अपना सबसे विश्वास पात्र समझता था और इसी कारण विक्रम संवत 1640 में अकबर ने अंतःपुर, राजमहल, खजाना और गृह विभाग का सारा प्रबंध रायसल जी के अधिकार में दे दिया था। शाहजादा मुराज और ख्वाजा अब्दुल सैद भी इन कामों में प्रबंधन में राजा रायसल जी के साथ थे। राजा रायसल जी वीरता के साथ दानी व धर्मशील पुरुष थे। भगवान गोपीनाथ जी उनका इष्ट था। अतः रायसल जी ने अपने इष्ट देव गोपीनाथ जी का वृंदावन में लाल पत्थरों से युक्त एक भव्य मंदिर का निर्माण कराया। इस मंदिर का निर्माण बैसाख शुक्ला तीज विक्रम संवत 1642 में पूर्ण हुआ। मंदिर के भोग के लिए रायसल जी ने सेवली गांव की तेरह हजार बीघा भूमि भेंट की। रायसल जी ने लोहारगल में भी गोपीनाथ जी का एक मंदिर बनवाया था। वे जहां भी जाते थे वहां अक्सर मंदिरों, कवियों, ब्राह्मणों, साहित्यकारों को भूमि दान दिया करते थे। अकबर के पूरे राज्य में उन्हें जमीन के पट्टे आवंटित करने का अधिकार था। राजा रायसल की प्रतिभा व कर्तव्य परायणता के चलते अकबर ने उन्हें 2500 जात व 1250 सवार का मनसब दे रखा था, जो अकबर के बाद शाहजादा सलीम ने जहांगीर के नाम से गद्दी पर बैठते ही 3000 कर दिया। शाहजादा सलीम को भी बादशाह की गद्दी पर बैठाने में राजा रायसल जी का महत्वपूर्ण हाथ था। राजा रायसल जी की मृत्यु कब हुई, कहाँ हुई, इस संबंध में रहस्य बना है। विक्रम संवत 1665 में राज्य विस्तार हेतु जहांगीर ने उन्हें दक्षिण में भेज दिया था, जहां उन्होंने कई युद्धों में भाग लेकर विजय प्राप्त की। दक्षिण में बुरहानपुर नामक स्थान पर उनकी सैनिक छावनी थी। इतिहासकार उनकी मृत्यु बुरहानपुर में ही होने का अनुमान लगाते हैं। इतिहास पुस्तक केसरी सिंह समर में रायसल जी का मृत्यु का समय विक्रम संवत 1674 में लिखा है। ये काव्य उनके 100 वर्षों बाद लिखा गया था। जहांगीरनामा के उल्लेख, केसरी सिंह समर व कुछ ताम्रपत्रों के अध्ययन से विद्वान इतिहासकार राजा रायसल जी की मृत्यु विक्रम संवत 1678 में मानते हैं। राजा रायसल जी की मृत्यु के बाद उनके 12 पुत्रों में से सबसे छोटे पुत्र गिरधर दास खंडेला की गद्दी पर बैठे। अब बात करते हैं राजा रायसल जी की रानियों की और उनके पुत्रों के बारे में। उनकी एक रानी थी बड़गुजर अमरती, जो देवती के लखधीर सिंह की पुत्री थी। रायसल जी की इसी बड़गुजर रानी से के गर्भ से लाडा जी का जन्म हुआ। लाडा जी के जो वंशज हैं वो लाडखानी शेखावत कहलाते हैं। भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति स्वर्गीय भैरू सिंह जी शेखावत का जन्म भी इन्हीं लाडा जी के वंश में हुआ था। उनकी एक रानी थी मेड़तनी जी, जो मेड़ता के स्वामी इतिहास प्रसिद्ध वीर जयमल राठौड़ के पुत्र विठल दास मेड़तिया की पुत्री थी। इस रानी के गर्भ से त्रिमल व गिरधर दास हुए थे।
त्रिमल के वंशज राव जी का शेखावत कहलाते हैं और गिरधर दास के वंशज गिरधर दास जी का शेखावत कहलाते हैं। इनकी एक मेड़तनी रानी और थी जिसका नाम था हंस कुंवरी, जो मेड़ता के स्वामी वीरमदेव जी के पुत्र जगमाल जी की पुत्री थी। इनके गर्भ से भोजराज जी का जन्म हुआ था। भोजराज जी के वंशज भोजराज जी का शेखावत कहलाते हैं। रायसल जी की एक रानी गौड़ लाडकंवर थी, जो मारोठ के स्वामी कुंभा जी गौड़ की पुत्री थी, जिनके गर्भ से वीर भांजी नामक उनके एक पुत्र हुए। हमने आपको रायसल जी के बारे में जितनी जानकारी दी है उसके मैं आपको संदर्भ बता देता हूँ। शेखावाटी प्रदेश का राजनीतिक इतिहास, राव शेखा, शेखावाटी प्रकाश और सीकर के इतिहास, इन चार पुस्तकों से हमने ये जानकारी जुटा करके आपके सामने प्रस्तुत की है। आशा है आपको पसंद आएगी। अगले किसी वीडियो के अंदर हम फिर एक नई जानकारी लेकर प्रस्तुत होंगे। तब तक जुड़े रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ में। धन्यवाद। जय भारत।